जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masabji में आपका स्वागत करता हूं। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हम कक्षा 11वीं कला एवं वाणिज्य संकाय के विद्यार्थियों के लिए अर्थशास्त्र विषय के Model Question Paper की जानकारी लेकर आए हैं। यह Model Question Paper आपकी आगामी अर्द्धवार्षिक परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है तथा परीक्षा की तैयारी में आपको इससे मदद मिलेगी। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे आग्रह है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लीजिए जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आइए देखते हैं अर्धवार्षिक परीक्षा हेतु कक्षा 11वीं अर्थशास्त्र विषय का यह प्रश्न पत्र। प्रश्न पत्र कुल 80 अंकों का होगा, 20 अंक का आपका प्रोजेक्ट कार्य होगा। प्रश्न पत्र में प्रश्न क्रमांक 1 से 5 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिसमें सही विकल्प, खाली स्थान, सही जोड़ी, सत्य असत्य प्रकार के प्रश्न होंगे और प्रत्येक उप प्रश्न पर एक अंक आवंटित है। इस तरह कुल 32 अंकों के आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। प्रश्न क्रमांक 6 से 15 तक 2 अंक वाले अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे तथा प्रश्न क्रमांक 16 से 19 तक 3 अंक वाले लघुत्तरीय प्रश्न होंगे और प्रश्न क्रमांक 20 से 23 तक 4 अंक वाले दीर्घ उत्तरीय प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो आइए देखते हैं प्रश्न क्रमांक 1, सही विकल्प चुनिए। इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, सांख्यिकी विश्लेषण का विज्ञान है। विकल्प ए गुणात्मक आंकड़ों का, बी मात्रात्मक आंकड़ों का, सी दोनों ए एवं बी और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही उत्तर है सी दोनों ए एवं बी। दूसरा प्रश्न, सांख्यिकी एवं अर्थशास्त्र खालिस्तान है। विकल्प ए अलग अलग, बी संबंधित, सी प्रतियोगी और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही उत्तर है बी संबंधित। सांख्यिकी एवं अर्थशास्त्र परस्पर संबंधित हैं। प्रश्न क्रमांक 3, कौन से आंकड़े अन्वेषक द्वारा स्वयं एकत्रित किए जाते हैं? विकल्प ए प्राथमिक समंक, बी द्वितीयक समंक, सी दोनों ए एवं बी और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही उत्तर है ए प्राथमिक समंक। प्रश्न क्रमांक 4, एक चर के औसत मूल्य को कहा जाता है। विकल्प ए माध्य, बी माध्यिका, सी बहुलक, डी सूचकांक। तो यहाँ पर सही उत्तर है ए माध्य। पांचवा, भारतीय अर्थव्यवस्था है। विकल्प ए पूंजीवादी, बी समाजवादी, सी मिश्रित और डी उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर सही उत्तर है सी मिश्रित। प्रश्न क्रमांक 6, दंड आरेख है। विकल्प ए एक विमीय आरेख, बी द्विविमीय आरेख, सी विमा रहित आरेख और डी इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है ए एक विमीय आरेख।
प्रश्न क्रमांक दो, सत्य असत्य बताइए। इसके अंतर्गत पहला है, आंकड़ों के अनेक स्रोत होते हैं, सत्य। दूसरा, सूचक स्वयं प्रश्नावली भरते हैं, सत्य। तीसरा, माध्यिका वह मूल्य है जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक बार होती है, असत्य। सबसे अधिक आवृत्ति वाला पद बहुलक कहलाता है। चौथा, ब्रिटिश काल में भारत की राष्ट्रीय आय की गणना का पहला प्रयास दादा भाई नौरोजी ने किया था, सत्य। पांचवा, घंटा, दिन, हफ्ता व महीना भौगोलिक वर्गीकरण का उदाहरण है, असत्य। यह कालिक वर्गीकरण का उदाहरण है। छठवां, अंग्रेजों ने नकदी फसलों के उत्पादन पर जोर दिया, सत्य। सातवां, आंकड़ों के अनेक स्रोत होते हैं, सत्य। प्रश्न क्रमांक तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसके अंतर्गत पहला प्रश्न है, प्रत्येक वर्ग की उच्च सीमा तथा निम्न सीमा का अंतर खालिस्तान है। यहाँ हम लिखेंगे वर्ग अंतराल। दूसरा, वर्ग पंद्रह से बीस में वर्ग अंतराल खालिस्तान है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम पाँच। तीसरा, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप को खालिस्तान भी कहा जाता है। यहाँ हम लिखेंगे केंद्रीय मूल्य की माप या केंद्रीय मूल्य। चौथा, भारत में पहली सरकारी जनगणना खालिस्तान में हुई थी सन अठारह सौ इक्यासी में। पांचवा, भारत में नई आर्थिक नीति लागू की गई थी सन उन्नीस सौ इक्यानवे में। छठवां, भारत में पहली रेलगाड़ी वर्ष खालिस्तान में चली अठारह सौ तिरपन में। सातवां, अंग्रेजी शासन के दौरान भारत में परंपरागत हस्तकला उद्योग का पतन हुआ। यहाँ रिक्त स्थान में हम पतन लिखेंगे। प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित प्रश्नों का एक शब्द या वाक्य में उत्तर दीजिए। नंबर एक, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? उत्तर है सन उन्नीस सौ पंचानवे। दूसरा, एलपीजी का अर्थ क्या है? विद्यार्थियों, यह एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस यानी रसोई गैस नहीं है। यहाँ पर एलपीजी का अर्थ है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, अर्थात उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तीसरा, भारत में टाटा आयरन स्टील कंपनी की स्थापना कब हुई? उत्तर है सन 1907 में। चौथा, निर्देशांक ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। तो उत्तर है पी जीरो वन बराबर सिग्मा पी वन के बटे सिग्मा पी जीरो गुणा सौ, या पी जीरो वन बराबर sigma P one Q zero बटे sigma P zero Q zero गुणा सौ। दोनों में से आप कोई भी एक सूत्र लिख सकते हैं। पांचवा, आंकड़े कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर है दो, प्राथमिक और द्वितीयक आंकड़े। छठवां, चर क्या है?
सांख्यिकी में चर संख्यात्मक समूह को कहते हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच, सही जोड़ी बनाइए। कॉलम क में पहले नंबर पर है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री की जोड़ी हम बनाएंगे सी, योजना आयोग के अध्यक्ष से। दूसरा, सकल घरेलू उत्पाद, इसकी जोड़ी डी, किसी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित की गई सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य। तीसरा, कोटा, कोटा की जोड़ी बी, आयात की जा सकने वाली मात्रा। चौथा, भूमि सुधार, भूमि सुधार की जोड़ी ई से कृषि क्षेत्र की उत्पादकता वृद्धि के लिए किए गए सुधार। पांचवा, उच्च उत्पादकता वाले बीज, इसकी जोड़ी ए से अधिक अनुपात में उत्पादन देने वाले बीज। छठवां, सहायिकी, सहायिकी अर्थात उत्पादक कार्यों के लिए सरकार द्वारा दी गई मौद्रिक सहायता, जिसे हम अंग्रेजी में सब्सिडी या हिंदी में अनुदान भी कहते हैं। विद्यार्थियों, ये आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न हुए। अब हम अति लघुत्तरीय प्रश्न अर्थात दो अंकों वाले प्रश्नों की चर्चा करेंगे, जिनका उत्तर हमको कम से कम तीस शब्दों में देना है। परीक्षा की दृष्टि से इस आदर्श प्रश्न पत्र के ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनकी आप अच्छे से तैयारी करें। समय अभाव के कारण हम यहाँ पर इन सभी प्रश्नों के उत्तर नहीं बता पा रहे हैं। आगे आने वाले किसी वीडियो में हम इन प्रश्नों को भी शामिल करेंगे। तो आइए देखते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों में प्रश्न क्रमांक छः, मध्य मूल्य से क्या आशय है अथवा प्रश्नावली किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक सात, प्राथमिक आंकड़े एकत्रित करने की विधियों के नाम लिखिए अथवा द्वितीयक आंकड़े किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ, सूचकांक की दो सीमाएं लिखिए अथवा सहसंबंध का अर्थ लिखिए। प्रश्न क्रमांक नौ, हरित क्रांति क्या है अथवा शिशु मृत्यु दर किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक दस, चित्रमय प्रदर्शन किसे कहते हैं अथवा द्विविमीय चित्र किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, बहुलक किसे कहते हैं अथवा मध्यिका के दो लाभ लिखिए। प्रश्न क्रमांक बारह, औपनिवेशिक काल में भारत की राष्ट्रीय आय का आकलन करने वाले प्रमुख अर्थशास्त्रियों के नाम बताइए अथवा स्वतंत्रता के समय देश में कार्य कर रहे कुछ आधुनिक उद्योगों के नाम बताइए। प्रश्न क्रमांक तेरह, योजना की परिभाषा दीजिए अथवा विक्रय अधिशेष क्या है। प्रश्न क्रमांक चौदह, मिश्रित अर्थव्यवस्था से क्या तात्पर्य है अथवा सहायिकी क्या है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, निजीकरण क्या है अथवा उदारीकरण से आप क्या समझते हैं। तो विद्यार्थियों, ये हुए अति लघुत्तरीय यानी दो अंक वाले प्रश्न। अब देखते हैं हम लघुत्तरीय अर्थात तीन अंक वाले प्रश्न। प्रश्न क्रमांक सोलह, बिंदु रेखीय प्रदर्शन के लाभ लिखिए अथवा प्रश्नावली तथा अनुसूची में अंतर लिखिए। प्रश्न क्रमांक सत्रह, निम्नलिखित आंकड़ों से मध्यिका की गणना कीजिए। यहाँ पर आंकड़े दिए हुए हैं बीस, पच्चीस, तीस, पंद्रह, सत्रह, पैंतीस, छब्बीस, अठारह, चालीस, पैंतालीस और पचास।
अथवा निम्नलिखित आंकड़ों से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। तो दोनों में से कोई एक प्रश्न करना है। प्रश्न क्रमांक 18, भारत में औपनिवेशिक शासन की आर्थिक नीतियों का केंद्र बिंदु क्या था? उन नीतियों के क्या प्रभाव हुए? अथवा स्वतंत्रता के समय भारत के समक्ष उपस्थित प्रमुख आर्थिक चुनौतियों को समझाइए। प्रश्न क्रमांक 19, कृषि क्षेत्र में लागू किए गए भूमि सुधार की आवश्यकता और उनके प्रकारों की व्याख्या कीजिए। अथवा औपनिवेशिक शासनकाल में कृषि की गतिहीनता के मुख्य कारण क्या थे? प्रश्न क्रमांक 20 से लेकर के 23 तक ये चार अंक वाले दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं। प्रश्न क्रमांक 20 है, सांख्यिकी की सार्वभौमिक उपयोगिता है, स्पष्ट कीजिए अथवा सांख्यिकी के मुख्य कार्यों का वर्णन कीजिए। प्रश्न क्रमांक 21, प्रश्नावली तैयार करते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए अथवा सांख्यिकी आंकड़ों की चित्रमय प्रस्तुति के लाभों का वर्णन कीजिए। प्रश्न क्रमांक 22, समांतर माध्य के गुण लिखिए अथवा नीचे दिए गए आंकड़ों से समांतर माध्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं इन आंकड़ों से समांतर माध्य की गणना करना है। प्रश्न क्रमांक 23, भारत में आर्थिक सुधार क्यों आरंभ किए गए अथवा लाभ कमा रहे सार्वजनिक उपक्रमों का निजीकरण कर देना चाहिए? क्या आप इस विचार से सहमत हैं और क्यों? तो विद्यार्थियों, इस, इस प्रकार आज के इस कालखंड में कक्षा 11वीं अर्थशास्त्र विषय की आगामी अर्धवार्षिक परीक्षा हेतु इस आदर्श प्रश्न पत्र की जानकारी हमने आपको दी। आपकी परीक्षा की दृष्टि से ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों की आप अच्छी तरह तैयारी करें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो अपने साथियों से भी इसे शेयर करें। और पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह परीक्षा उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।